हालो स्ट्वेंट्स आई टी जे मैस अकेड़ी में आपका स्वागत है चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करो बैल आइकन का बटन को प्रेस करिए क्योंकि इस चैनल पर जे इमन और जे एडवांस के जो प्रीविएस एर की प्रॉब्लम्स हैं सभी का वीडियो सॉलूसर्स डिस्कस कर रहे हैं जब यूटूब में प्लेयलिस्ट में जाखर करके सभी प्रॉब्लम्स को देख सकते हो, ओकि इस्टुएंट वेडियो में डिस्कस कर रहे हैं चेप्टर, continuity and differentiability का प्रॉब्लम और यह जो प्रॉब्लम में 119 ये 10-1 को 17 को 2 आज ये कम हुआ था उसमें यह problem आया हुगा है क्या है function f है minus 1,1 interval से r में defined है such that fx is equal to maximum of minus mod x minus under root of 1 minus x square ठीक तो fx is equal to यह given है क्लिए student now आगे दे रखा है kb the set of all points at which function is non-differential then kh exactly तो किते सारे points पर ही non-differential आएगा मैं इसके बारे में पता लगाना है तो student solve कैसे करेंगे fx is equal to maximum of minus of mod x minus under root of 1 minus of x square ठीक ऐसा कुछ given है तो अब्वेसी बात है आपको इसका graph draw करना है मतलब आपको differentiability है non-differentiality के आरे में पता लगाना रहता है तो एक सबसे बड़िया तरीका होता है आप graph होना हो ठीक है जैसे आप graph होना दूब तो आपको मालूम होता है by graph जहां पर sharp corner आते हैं जिन points पर जहां पर function discontinuous होता है उन सभी points पर function कैसा रहेगा non-differential रहेगा ग्राफिक के लिए हम पटाफ़र देख सकते हैं तो पहला काम तो कहा कि हमने इसे graph बनाते हैं minus mod x graph पर हमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है इस graph तो आसानी से ऐसे बन जाएगा ठीक है mod x graph कुछ ऐसे होता है तो minus mod x graph कुछ ऐसे आ जाएगा यह तो minus mod x graph आ गया है अब मुझे करना क्या है इसे graph ड्रो करना है y is equal to minus under root of one minus of x square ठीक है अच्छा आप दोखो इसका graph बहुत असानी से आप बना सकते हैं आपने कहा कि squaring किया squaring करने पर दोखो यह y square बनेगा और यहाँ one minus of x square बना x square plus y square is equal to कितना रहा है 1 आ रहा है सरकल लिखा हुआ है अज सरकल भी लिखा हुआ है तो इसमें भी आपको एक बात और ध्यान देनी है जैसे मैंने कहके circle को बनाते टाइम पहले dotted बनाया ठीक है कि सरकल आगे इसका radius बने सेंटर जिरो जिरो है न अच्छा इसमें देखो y के जो value आ रहे है अंडरूड वाला पार्ट तो positive रहेगा minus something तो y का value कैसा negative आ रहा है मतला उपर वाला हिस्सा ना है कि कौन सा हिस्सा आएगा नीचे वाला हिस्सा आएगा सरकल का सरकल का यह आदा हिस्सा ने रखा है ठीक यहां तक की बात आपको समझ में आ गई minus mod x मा और minus 1 अट्रीर में सटब ना यह में मग्सिमम है इन दोनों में जो maximum है इसमें उना ए समे जो maximum है वह यह वाला पार्ट है जो मैंने समझे डार्ड वाले पार्ट से डाज किया हुआ है ठीक है इन दोना niż में जब maximum जोड़ेंगे तो वह यह आएगा इन दोनों में जब maximum दिखेंगे तो यह वाला part आ जाएगा maximum इन दोनों में जब maximum ढूड़ेंगे तो यह वाला portion आया ठीक है मतलब आप जहां से लेखें तो एक sharp corner यहां बन रहा है एक sharp corner यहां बन रहा है और एक sharp corner यहां पर बन रहा है ठीक है तीन जगे कैसा रहा है सार्पॉर्लर आ रहा है तो आप यह कह सकते हो कि according to the graph जो number of point of non-differentiability है यह at three point at three point function is non-differentiable ठीक है तो जो k का value आया है तो k का आप k भी the set of all points at which function is non-differentiability अदर k है exactly three values ठीक है तो कॉंसर ओप्शन करेक्ट हुआ option h correct options okay students thank you